हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और मैं आशा करती हूँ कि आप सभी घर पर ही और बहुत सेफ़ हो। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ potato की सब्ज़ी बना रही हूँ। एक्चुअली ऐसा हो गया कि कोरोना वायरस की वजह से बाहर कोई भी सब्ज़ी वाले नहीं है तो सब्जियाँ वगैरह बहुत मुश्किल से मिल रहा है। तो मेरे पास अभी ऑनियन टोमेटो कुछ भी नहीं है तो मैं अभी सब्ज़ी तो बनाना ही है तो मैं दाल बनाई हूँ तो मैं सोची उसके साथ इस तरह से बिना ऑनियन टोमेटो को यूज़ किए बिना बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनाए। इसके लिए मैंने तेल गरम कर लिया था, उसमें मैंने राई, कड़ी पत्ता और ये potato कट करके डाल रही हूँ। इसे इस तरह से थोड़ा हाई फ्लेम में ही फ्राई करना है। अगर नॉन स्टिक पैन है तो अच्छा है, नहीं है तो ठीक है, आप तेल थोड़ा सा डाल के इस तरह से फ्राई कर सकते हो। ये सब्ज़ी आप सीरियसली बोलो ऑनियन टोमेटो बिना ऑनियन टोमेटो को ही ज़्यादा टेस्टी बन जाता है। इसे इसी तरह से फ्राई करना है। इसमें ज़्यादा पानी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट नीचे कभी अगर आपको ऐसे लगा कि नीचे से चिपक रहा है तो थोड़ा सा पानी डाल सकते हो। अब मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। इसमें मैंने डाल दिया है नमक। नमक के साथ मैं ऐड करूँगी इसमें हल्दी पाउडर। और इस टाइम में हल्दी पाउडर खाना बहुत ही ज़रूरी है। हमें हल्दी पाउडर हेल्थ के लिए अच्छा है और ये टाइम में तो हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। बहुत सुना होगा कि हल्दी का चाय वगैरह पीना चाहिए, तो इसके लिए मैं हर चीज़ में एटलीस्ट हल्दी तो ऐड करती ही हूँ। अब मैंने ऐड कर दिया लाल मिर्च पाउडर। अगर आपके पास ग्रीन चिली है तो आप उससे भी ऐड कर सकते हो, अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो। उसके बाद इसे इसी तरह से फ्राई करके लूँगी। ये ऐसे फ्राई होते होते ही पक जाता है, अच्छे से पक जाता है। और ये सब्जी ऐसा है कि बच्चे भी बहुत खुशी से खा जाएंगे। उनको ऐसा लगेगा कि french fries वगैरह जैसे खाते हैं पोटैटोज़ का, वैसे ही उनको टेस्ट देगा, तो बच्चे भी खा जाएंगे अच्छे से और आपको भी बहुत ही अच्छा लगेगा ये सब्जी। अब इसमें आप गरम मसाला पाउडर ऐड कर सकते हो, अगर वो नहीं है तो पाव भाजी मसाला ऐड कर सकते हो। अभी मेरे पास वो दोनों भी चीज़ नहीं था तो मेरे पास पनीर मसाला था तो वो मैं ऐड कर रही हूँ। ये भी जस्ट सब्जी मसाले के ही जैसा है, तो अगर आपके पास और कोई सब्जी मसाला है तो आप उसे ऐड कर सकते हो। इससे एक अलग फ्लेवर आता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट होता है, इसके लिए मैं इसे ऐड कर रही हूँ। मीन्स नॉर्मल हल्दी मिर्च पाउडर से ऐसे कुछ पाउडर ऐड करोगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। मैं तो रेकमेंड करूँगी कि पाव भाजी मसाला होगा आपके पास तो वो ऐड करना, उससे भी बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद इसे इस तरह से फ्राई करना है। तो नीचे चिपके ना, इसके लिए मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके फ्राई कर रही हूँ और potato भी बहुत ही अच्छे से पक जाए। और ये ग्रेवी मीन्स गिल्ला नहीं रहता है तो इसमें ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट थोड़ा सा ही पानी ऐड करना है। इसे हमें ड्राई ड्राई बनाना है।
तो ये इसी तरह से बना कर ले रही हूँ। तो ये थोड़ा सा पानी ऐड करके इसी तरह से मैं मीडियम फ्लेम में फ्राई करके ले रही हूँ ताकि potato भी पक जाए और मसाला भी अच्छे से ड्राई हो जाए। तो ये इस तरह से फ्राई करके ले रही हूँ। और आप सभी अपने घर पर कैसे हैं वायरस की वजह से सबको पता है अभी और फोर्टीन डेज़ तक और ट्वेंटी वन डेज़ तक घर पर ही रहना है। तो प्लीज़ मैं आपसे वही रिक्वेस्ट करूँगी कि घर पर ही रहिए, क्योंकि ये हमारे लिए कहा गया है, ये किसी और के लिए नहीं, हमारे लिए, हमारे सेफ्टी के लिए इस तरह से घर पर रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसके लिए घर पर ही रहिए। तो आपको सिर्फ जो ज़रूरी सामान चाहिए वही ख़रीद के लाइएगा, वही लाना है तो भी आप मास्क वगैरह पहन कर जाइएगा और आते ही सैनिटाइज़र से या फिर साबुन से अच्छे से हाथ धोजिएगा। अब ये potato सब्जी रेडी है। ये मैंने दाल चावल और पापड़ और अचार के साथ लिया हुआ है। बहुत ही टेस्टी लंच बन गया था मेरा। प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।